अस्सलाम वालेकुम friends, welcome to at the rate सात सौ छियासी kitchen. आज मैं आप लोगों के साथ कच्चे कैरी की recipe लेकर आई हूँ। तो चलिए recipe को स्टार्ट कर लेते हैं। यहाँ पर मैंने तीन कच्चे कैरियों को ले लिया है और इसको अच्छे तरीके से छील लेंगे, इसके छिलकों को उतार लेंगे। एक बार इस recipe को ज़रूर ट्राई कीजिएगा फ्रेंड्स। हमारे तरफ तो इसको chutney बोलते हैं, पता नहीं आप लोगों की तरफ क्या क्या बोलते हैं, आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और इसी तरह तीनों कैरियों के छिलके मैं उतार लूँगी अच्छे तरीके से। आपके तरफ जो भी मार्केट में अवेलेबल हो कैरी वो आम ले सकते हैं। मेरे तरफ ये छोटे वाले कैरी होते हैं ना, जो बहुत ही खाने में यम्मी लगते हैं। इसे तो नमक मिर्च के साथ भी खाइएगा ना तो बहुत ही टेस्टी लगता है। तो मैं तो खाती हूँ, मुझे पसंद है। तो यहाँ पर मैंने छिलके उतार लिए, अलग कर लिए और कैरियों को धो लेंगे। यहाँ पर धो लिया है और सारे पिकल को निकाल लेंगे। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, ऐसे ही मैं तीनों कैरियों के पिकल को निकाल कर अलग कर लूँगी और गुठलियों को अलग। तो सारे पिकल को निकाल लिया है मैंने। अब यहाँ पर लेंगे एक मिक्सी जार और इसमें जो पिकल निकाला है हमने, पिकल को डाल देंगे। अब यहाँ पर हम लोग डालेंगे हाफ इंच अदरक का टुकड़ा और चार लहसुन की कलियाँ ऐड करेंगे इसके अंदर। चार से पाँच हरी मिर्च हरी मिर्च आप अपने अकॉर्डिंग डाल लीजिएगा जितना तीखा पसंद है। अब डालेंगे फ्रेश हरा धनिया थोड़ा सा, हरे धनिया की जगह पुदीने की पत्ते भी ले सकते हैं। हाफ चम्मच भुना हुआ जीरा पाउडर, वन टीस्पून चीनी और नमक डालेंगे स्वाद के अनुसार। थोड़ा सा हाफ चम्मच के करीब cooking ऑयल डालेंगे, कोई भी cooking ऑयल ले सकते हैं, मैं मस्टर्ड ले रही हूँ। और इसको बंद करके ग्राइंड करेंगे। तो ग्राइंड करते समय ध्यान रखना है, बिल्कुल भी पानी नहीं डालना है शुरू में, थोड़ा सा धीरे से ऐसे ही ग्राइंड कर लेंगे और चम्मच से इसको मिला लेंगे। तो आप देख सकते हैं मेरा ये कैरी किस तरीके से हो गया है फ्रेंड्स। और अब यहाँ पर हम लोग दो छोटा चम्मच पानी को ऐड करेंगे और अब यहाँ पर हम लगभग एक मिनट तक इसको ग्राइंड करेंगे लगातार। तो इसको मैं ग्राइंड कर रही हूँ फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं। इसलिए मैंने मिक्सर के ये क्लिप भी दिखाया आप लोगों को कि पहले पानी नहीं डालना है, एक बार चला लेना है ऐसे ही और उसके बाद दोबारा में जब चलाएंगे ना तब पानी डालेंगे। और ये बिल्कुल ही स्मूथ पेस्ट बन के रेडी है। और ये chutney देखने में कितना यम्मी लग रही है फ्रेंड्स। इसे आप किसी चीज़ के साथ भी खा सकते हैं, समोसा, पकौड़े, कोई भी स्नैक्स हो या फिर रोटी पूड़ी, किसी चीज़ के साथ भी ऐसे भी खा सकते हैं। बहुत ही यम्मी और टेस्टी लगती है। तो अगर मेरी वीडियो आप लोगों को थोड़ी सी भी पसंद आए तो प्लीज़ मेरी वीडियो को एक लाइक ज़रूर कीजिएगा और अपने फ्रेंड में शेयर कीजिएगा। कमेंट करके मुझे बताइएगा कि ये recipe कैसी लगी। और मेरे चैनल पर जो भी नए फ्रेंड्स हैं, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर प्रेस कर दीजिएगा ताकि जब भी मैं वीडियो डालूँ सबसे पहले आप देख सकें। मिलते हैं नेक्स्ट recipe में, तब तक के लिए बाय बाय, अल्लाह हाफिज़, thanks for watching.